नमस्कार, मेरा नाम कुमार शिवम है और आप लोग खबर देखना शुरू कर चुके हैं। जिस तरीके से आप सभी को मालूम है कि बीते दिन जो है UP के विधानसभा में जो है Love Jihad के जो कानून था उसमें जो है काफ़ी सख्ती किया गया है। ऐसे में अभी हमारे साथ सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील डॉक्टर AP सिंह सर है। आखिरकार ये सब करना कहाँ तक सही है? बहुत सारे सरकार के ऊपर आरोप लग रहा है। स्वागत है सर।
जी जी।
सर, जिस तरीके से कहा जाता है कि पहले जो कानून था उसमें बदलाव किया गया है, पहले से जो सख्ती था उसमें बढ़ोतरी किया गया है।
वो जरूरी था बदलाव, वो आवश्यक था बदलाव होना।
हाँ।
मौके की नज़ाकत थी, आवश्यकता थी। देखा गया इतने दिनों उसका प्रयोग कितना प्रभावकारी है, लोगों ने उसे हल्के में लिया, लोगों का कृत्य जारी रहा, लोगों का अपराध जारी रहा, लोगों की दुष्प्रवृत्ति जारी रही, लोगों का धर्म के नाम पर महिलाओं का शोषण जारी रहा, लोगों का धर्म परिवर्तन कराने का सिलसिला, पैसे की वजह से धर्म परिवर्तन कराने का सिलसिला, पैसे के लोभ लालच में विदेशी शक्तियों से संचालित होने वाले लोग बहुत एक्टिव रहे, रुकावट नहीं आई, कानून हल्का लगा उन्हें, हंसी मजाक में ले लिया, इसलिए उन्होंने कानून को सख्त किया। कानून का मतलब होता है आप समाज में संदेश क्या देते हैं, उससे मैसेज क्या आ जाता, क्या अपराध रुकेंगे, क्या आपराधिक प्रवृत्ति खत्म होगी, क्या अपराधियों में बदलाव आएगा। कठोर कानून, कठोर दंड, कठोर सजा, कठोर निर्णय समाज को दिशा देने के लिए भी होते हैं, समाज को मैसेज देने के लिए भी होते हैं, जिससे मैसेज तगड़ा जाना चाहिए, जिससे कोई दूसरा व्यक्ति, एक तो अपराध हो गया ठीक है, उसके लिए नहीं रो रहे हैं, लेकिन आगे कोई दूसरा हिम्मत ना कर सके ऐसा अपराध करने की, कोई दूसरा ऐसा टीका लगाकर, धागा बांधकर, पप्पू, गप्पू, चप्पू, रिंकू, राजू, टिंकू, मान टान रखकर नाम गुमराह न कर सके हमारी बहन बेटियों को।
हम्म। हाँ। सर आरोप
हमारी बहन बेटियों को सुरक्षित होना चाहिए, हमारी बहन बेटियों का चरित्र बचना चाहिए। हमारी बेटियों को बाद में टुकड़ों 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 में काट दिया जाता है, कहीं फ्रिज में रखी जाती हैं, कहीं बस में रखी जाती हैं, कहीं सत्ताईस चाकू मारे जाते हैं, कहीं छप्पन टुकड़े होते हैं, कहीं सौ टुकड़े होते हैं, कहीं सिगरेट से दागी जाती है, कहीं प्रेग्नेंट करके बच्चे पैदा करके रोड पर छोड़ दी जाती है। इसके लिए हमें कठोर और उच्च निर्णय लेने पड़ेंगे।
सर, सर कहीं ना कहीं आपको ये नहीं लगता है कि UP सरकार जो है एक तरफा कानून चला रहा है? बहुत सारे
क्या एक तरफा चुनी हुई सरकार है, दूसरी बार की चुनी हुई सरकार है, बहुमत की सरकार है, सर्वमान्यता सरकार है। अगर उन्हें बुलडोजर चलाया तो दुनिया ने उन्हें सराहना दी। विदेशों में बैठे हुए राष्ट्रपति प्रधानमंत्री जब भारत आए, उन्होंने बुलडोजर देखने की साहस जगाई। कैसे इस उत्तर प्रदेश, जिसे ऊत प्रदेश कहते थे, जिसमें दंगे हर दिन होते थे, हर हफ्ते दंगों में हिंदू और मुस्लिम मरते थे, दुकानें लूटी जाती थी, स्कूल बंद रहते थे, आगजनी होती थी, लोगों के घरों को जलाया जाता था, लोगों को बम से और मार मार के हत्याएं की जाती थी, कैसे रुकावट की? आज अपराधी या तो शमशान घाट में है, आज अपराधी या तो कब्रिस्तान में है, आज अपराधी या गंगा में उसे विसर्जित कर दिया गया और या फिर वो जेल की सलाखों के पीछे अपने को खुद सरेंडर करके पहुंचा है।
सर
आज का समय यह है, बदला हुआ उत्तर प्रदेश है।
सर आज आज जो है एक खबर वायरल हुआ है जहां पर जो है पानी में सौ लोग घेर करके उसी लखनऊ में सौ लोग घेर करके जो है ना एक व्यक्ति को काफी प्रताड़ित कर रहे हैं।
सोचिए आप, कैसी कितनी बड़ी विडंबना की बात है।
हाँ।
एक तो पानी, एक तो प्राकृतिक आपदा आई है, एक तो बारिश विशेष हुई है, और बारिश भी किस लिए?
बिल्कुल।
क्योंकि पेड़ लगवाए जा रहे हैं, पौधारोपण किया जा रहा है, इसलिए बारिश होना भी जरूरी, पेड़ लग के ऑक्सीजन मिलना भी जरूरी, जिससे कोरोना जैसी दोबारा कोई घटना ना हो, सूखा ना पड़े ये भी जरूरी, डैम बने, बड़े बड़े डैम बने वो भी जरूरी, पानी का धरातल का लेवल, वाटर लेवल वो भी ऊपर आए ये भी जरूरी, जिससे पूरे साल नल और जो सबमर्सिबल हमारे पंप हैं, ट्यूबवेल हैं, वो पानी देते रहें, ये भी जरूरी है, इसलिए पेड़ लगाए जाते हैं।
हम्म।
और लेकिन उस प्राकृतिक आपदा का भी फायदा उठाते हुए इतने अधिक लोगों ने एक व्यक्ति के साथ क्या किया वो सब ने देखा। कठोर दंड होना चाहिए। अब बुलडोजर नहीं चलेगा तो क्या होगा? बुलडोजर नहीं चलेगा तो क्या होगा? कैसे नियंत्रण आएगा? ये तो चलना चाहिए, जो तेजी से चलना चाहिए, हर थाने में खड़ा रहना चाहिए।